दोस्तों, वैसे तो January के मंथ में ज़्यादा खेल स्नो से रिलेटेड होते हैं और इन खेलों में भारत के खिलाड़ी बहुत कम भाग लेते हैं या लेते ही नहीं हैं। तो बात करते हैं January में होने वाले खेलों के बारे में। सबसे पहले बैडमिंटन की बात करते हैं। बैडमिंटन में बैक टू बैक भारत में तीन अंतर्राष्ट्रीय लेवल की टूर्नामेंट होने जा रहे हैं, जहां पहला टूर्नामेंट सनराइज India ओपन 2022 का है, जो 11 January से 16 January तक चलेगा। उसके बाद सैयद मोदी इंटरनेशनल टूर्नामेंट 2022 लखनऊ में खेला जाएगा, जो 18 January से 23 January तक खेला जाएगा। और इसके बाद उड़ीसा ओपन खेला जाएगा, जो 25 January से 30 January के बीच में खेला जाएगा। अब बात करते हैं फेंसिंग की। फेंसिंग के अंदर January से मार्च के बीच में चार वर्ल्ड कप खेले जाएंगे। January के अंदर दो वर्ल्ड कप होने हैं, जहां भारत की तरफ से C. A. Bhavani Devi भाग लेंगी। पहला टूर्नामेंट 14 January से 16 January 2022 को होगा, वहीं जो जॉर्जिया में खेला जाएगा। वहीं दूसरा बड़ा इवेंट 28 से 29 January को बुल्गारिया में होगा, जहां भवानी देवी मुकाबला करते हुए नजर आएंगी। वहीं फुटबॉल के अंदर AFC Women Asian Cup होगा, जो भारत में ही खेला जाएगा। मुकाबला 20 January से 6 फरवरी के बीच में होगा। यहाँ टोटल 12 टीम खेलेंगी और 12 टीम में से टॉप 5 टीम्स जो हैं 2023 के वुमेन वर्ल्ड कप के लिए क्वालिफाई करेंगी। इसके अलावा अगर हम बात करते हैं रेसलिंग के अंदर, तो रेसलिंग के अंदर तीन बड़े इंटरनेशनल टूर्नामेंट होने हैं, पर तीनों टूर्नामेंट और तीनों टूर्नामेंट 20 January से 30 January के बीच होंगे। पर यहाँ भारत के कौन-कौन से रेसलर भाग लेंगे या नहीं लेंगे, ये अभी तक क्लियर नहीं हो पाया है। जैसे ही इसके बारे में इंफॉर्मेशन मिलती है तो आपको अपडेट कर दिया जाएगा। दोस्तों, आज की वीडियो में इतना ही। जुड़े रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।